मैं नारिशक्ती बंदन अदिनियम दो हजाद तेज के समार्तन में कड़ी हुई स्त्री की भगिदारी तैक करने के वाला समविधान संशोडन मेरे जीवन साथी राजीव गांडी जी ही लाये थे राजीव गांडी जी का सपना अभी तक आदा ही पूरा हुआ है इस बिल के पारित होने के साथ ही वा पूरा होगा अध्याक्ष महोदे आपने मुझे बोलने का इजाज़त दिया मैं आपकी अभारी हूँ भरतिया राश्या कांगरिस के तराफ मैं नारीशक्ती बंदन अदिनियम दो हजाद तेज के समार्तन में कड़ी हुई दूए से बड़ी हुई रसोई से लेकर रोश्णी से जगमगाती हुई स्टेडियम तक भारत की स्ट्री का साफर बहुत लंबा है लेकिन लेकिन आखिर खार उसने मंजिल को चूलिया है उसने जनुंदिया उसने परिवार चलाया उसने पुरुषों के बीच तेज दौर लगाई और असीम धीरच के साथ अक्सर कुद को हारते हुए लेकिन आकरी बाजी में जीतते हुए देखा भारत की स्ट्री के व्रिदे में महसागर जैसा धीरच है उसने कुद के साथ कुई बीमानी की शिकायत नहीं की और सिर्फ अपने फैदे के बारे में कभी नहीं सोचा उसने नदियों की तरह सब की बहाई के लिए काम किया है और मुश्किल वक्त में हिमाले की तरह अदिद रही स्ट्री के धैर्य का अंदाज लगाना नमुम्किन है वह आराम को नहीं पैचानती और तक जाना भी नहीं जानती हमारे महांदेश की माह है स्ट्री लेकिन स्ट्री ने हमें सिर्फ जनम ही नहीं दिया है अपने अपने आसों खुनपसी ने सीच कर हमें अपने बारे में सोचने लाइक पुद्दिमान और शक्तिशाली भी बनाया है अध्यक्श महादे स्ट्री का महनत स्ट्री का गरीमा और स्ट्री के तयाग की पहहचान करके ही हम लोग मनुश्यता की परिक्षमें पास हो सकते अजादी की लराई और नय भारत के निर्मान की हर मोर्च पर श्त्री पुरुष के साथ कंदे से कंदा मिला कर लड़ी है वह उम्मीदों, अकंचाव, तकलीफों और गार करहस्ती के बोज के नीचे नहीं दबी सरोजनी नाइडू, सुचेता क्रिपलानी, अरुना असाफली, विजय लक्ष्मी पंडित, राजकुमार अमरिट कौर और उनके साथ तमाम लाको लाको महिलाई से लेकर आज की तारिक तक श्त्री ने कतीन समय में हर बार महात्मा गांडी, पंडिच्वारला नेहू, सरदार पतेर, बाबा सहाब बन बेद कर और मुलाना आजाद के सपनों को जमीन पर उतार कर दिखाया है इंडिरा गांडी जी, इंडिरा गांडी जी का व्यक्तित्व इस सिल्सिले में एक बहुती रोशन और जिन्दा मिसाल है अध्याक्ष्मा होगे, खुद मेरी जिन्दगी का ये बहुत मार्मिक शान हो पहली दफा स्तान्य निकायों में स्त्री की भगिदारी तैक करनेक वाला संविधान संशोडन मेरे जीवन साती राजीव गांडी जी ही लाए थे जो राज्यस सबा में साथ वोतों से गिर गिया था बाद में प्रदान मंत्री पीवी नरसिमराओ जी के नित्रित्व में कांग्रेस सरकार ने ही उसे पारिट कराया आज उसी का नतीज़ा है कि देशबार में देशबार के स्थान्य निकाईयों के जरिये हमारे पास 15 लाग चुनी हुई महीला नेता है राजीव गांडी जी का सपना अभी तक आदा ही पूरा हुआ है इस बिल के पारिट होने के साथ ही वो पूरा होगा अभ्याक्ष महोदे कांग्रेस पार्टी इस बिल का समार्तन करती है हमें इस बिल के पास होने से कुशी है मागर इसके साथ साथ एक चिंटा भी है मैं एक सवाल पोचना चाहती हूँ पीछले तेरह वर्षों से भर्टीयस त्रियों उस्त्रियां अपनी रजनीटिक जिमेदारी का इंतजार कर रही है और अब उन्हें कुछ वर्ष और इंतजार करने के लिए कहां जा रहा है कितने वर्ष दो वर्ष चार वर्ष छे वर्ष आठ वर्ष क्या भारत की स्त्रियों भारत की स्त्रियों के साथ वा परताव उचीट है वर्ष राष्चिया कांगरिस की मांग है की यह बिल फोरां अमल में लाय जाये लेकर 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 ईसके साथ ही कास्ट सेंसल करांख़ शेजुल कास्ट शेजुल ट्राइब OBC's की महिलाव के अराक्षन की व्यावस्ता की विज्याव सरकार को इसे साकार करने के लिए भी जो कदम उठाने की जरूरत है वो उठाने ही चाहिए अध्याक्ष महोदे श्ट्रियों के योगदान की स्विकार करने और उसके प्रती अभार व्यक्ट करना का यह सबसे उचेट समय इस बिल को लागू करने में और देरी करना भारत की स्ट्रियों के साथ घुर नाइंसाफ हुए बर्थिया राश्टिया कांग्रिस की तरह से मैं आपके द्वारा सरकार से मांग करती हूँ कि नारी शक्ती बंदन अधिनियान दो हजार तेश को उसके उसके रास्टे की सारी रुखावतों को दूर करते हुए जल्दी से जल्दी लागू किया जाए ऐसा ऐसा करना ऐसा करना ना सिर्फ जरूरी है बाकी संबाद भी है अर्लिवाद अर्लिवाद